जल्दी से स्वागत करिए आप हमारा और हम करते हैं आपका स्वागत हमारी वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, लेटेस्ट तो नहीं है, दो तीन महीने पुराना फ़ोन है, लेकिन हमने इसका अच्छे से रिव्यू वगैरह कर लिया है और क्या क्या प्रॉब्लम्स आएंगी आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। Xiaomi का 14 civi यानी सिनेमेटिक विजन जो इसका एम है या नाम है, ये आपको बारह और जी बी रैम और पाँच सौ बारह जो इसकी इंटरनल स्टोरेज के साथ आपको पड़ेगा फोर्टी एट थाउजेंड का। अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो आपके लिए बेनिफिट है, क्योंकि जीएसटी आप क्लेम कर सकते हो, ऐसा लोगों का कहना है। बाकी आप देख लीजिए अपने डिपार्टमेंट से पता करने के बाद में। अब बात करते हैं फोन के अंदर क्या क्या मिलेगा। बकवास अनबॉक्सिंग में टाइम नहीं डालेंगे। ये जो फोन है आप देख पा रहे हैं, काफी ठीक ठाक क्वालिटी का ये फोन है। डिस्प्ले इसकी क्वाड कर्व्ड है, यानी कि इस साइड से कर्व्ड है, इस साइड से। आप यूं कह लीजिए इसके अंदर जो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास जो विक्टस टू जो लगाया गया शीशा, उसकी ही एज मुड़ी हुई है जहां तक मुझे लगता है। अगर डिस्प्ले भी हल्की हल्की मुड़ी हुई है तो अच्छी बात है, चारों साइड से मुड़ी हुई है। फ्रंट के अंदर आप देखेंगे दो कैमरे हैं इसके अंदर। जी हाँ दोस्तों, जो ये दो कैमरे वाला फोन है आपको कैसे दिखाया जाएगा, वो ऐसे दिखाया जाएगा आपको ये फोन का कैमरा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसके अंदर दो कैमरे तो हैं ही, साथ साथ में पीछे की तरफ तीन कैमरे हैं, वो भी लाइका के कैमरे। जैसे कि आप देख रहे हैं लाइका के कैमरे इसके अंदर हैं। डब्बे के अंदर और क्या आएगा, एक ये लीड आएगी मोटी सी जिससे ये फास्ट चार्ज कर सके, और दूसरा डब्बे के अंदर आएगा ये 67 वॉट का चार्जर, यानी अडेप्टर कह सकते हैं आप इसे। तो इसके अलावा थोड़ा बहुत ज्ञान वगैरह की बात है। डब्बे को अगर हम खोलेंगे भी तो इसके अंदर ज्यादा कुछ नहीं निकलने वाला और खास। इसके अंदर आपका एक केस भी आता है जो कि हमने खोल के लगा लिया है, क्या फायदा आपको। इजेक्टर टूल भी आएगा साथ में, पिन्नी है वो अपने आप लॉक करते रहते हैं, इसमें टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। बाकी डब्बा है खाली आपका। और एक पिन्नी और आती है इसके अंदर, इसमें स्टिकर वगैरह कुछ है, जिसमें कि अगर आप कोई कवर वगैरह लगवाते हैं या फिर कुछ और स्क्रीन गार्ड वगैरह लगवाते हैं तो उसके लिए चेपी चेपी सी कुछ दे रखी है। तो इस फोन की अगर मैं बात करूं, मेन प्रॉब्लम्स क्या है इस फोन की और हाईलाइट क्या है इस फोन की। देखिए प्रोसेसर इसके अंदर जो लगा हुआ है वो स्नैपड्रैगन लगा हुआ है, वो भी एट एस जेन थ्री का, एट जेन थ्री का नहीं है दोस्तों, एट जेन थ्री और एट एस जेन थ्री में अगर परफॉर्मेंस में देखोगे आप तो बहुत ज्यादा डिफरेंस आपको मिल जाएगा। बट अगर मैं बात करता हूं इसके प्रोसेसर की कैपेसिटी की, अगर आप वीडियो एडिटिंग के लिए ले रहे हो, क्योंकि भाई कैमरे का फोन है, ये कैमरा इसका ज्यादा हाईलाइटेड है, लाइका का कैमरा है, फंक्शन आपको मिल जाते हैं बहुत ज्यादा। तो इसके हिसाब से मैं आपको बता दूं कि वीडियो एडिटिंग में ठीक ठाक आपकी ये रिकॉर्डिंग कर देगा। एट के रिकॉर्डिंग इसके अंदर नहीं आती है, फोर के रिकॉर्डिंग आएगी, नॉर्मल एच डी आर पे थर्टी एफ पी एस तक ही रिकॉर्ड करेगा। और अगर आपको सिक्सटी एफ पी एस करना है तो नॉर्मल मोड फोर के पे सिक्सटी एफ पी एस भी रिकॉर्ड कर देगा रियर कैमरे से। फ्रंट में दो कैमरे हैं बत्तीस बत्तीस मेगापिक्सल के, जो कि अच्छा है। इसके अंदर एक फंक्शन है, इस जो प्रोसेसर का फंक्शन क्या है, एट एस जेन थ्री जो प्रोसेसर है इसके अंदर ए आई कैपेबिलिटीज हैं। इसका मतलब ये हो गया इसके अंदर बहुत सारे फंक्शन ऐसे हैं जैसे ट्रैक करने का। अगर आप किसी की वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हो, अगर किसी आदमी कोई निकल के जा रहा है फ्रेम में, तो ऑटोमेटिक उस फ्रेम को सिलेक्ट करके फोकस उस आदमी पे करेगा और अपने आप उसको ट्रैक कर लेगा आदमी को। तो ये फंक्शन अच्छा है इसके अंदर एक। और दूसरा फंक्शन ये है, अगर मान लीजिए फ्रंट कैमरे से वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, अगर बाई चांस दो लोग अगर आ जाते हैं वीडियो के अंदर, ऑटोमेटिक दूसरे कैमरे से वाइड रेंज में आ जाता है और फ्लुएंटली आपको पता भी नहीं चलेगा आपका जो कैमरा है वो बढ़ चुका है साइज। तो ये फंक्शंस जो है कैमरे के अंदर वो बहुत अच्छे हैं। लेंसेज जो कि नॉर्मल सभी मिलते हैं। परफॉर्मेंस गेमिंग के मामले में भी अच्छी है, क्योंकि देखो एट जनरेशन का थर्ड जनरेशन है एट्थ का, तो ठीक प्रोसेसर है वैसे तो। इस रेंज में लगभग सभी ये मिल रहे हैं। इसके अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम आईपी रेटिंग की है। आईपी रेटिंग बहुत कम है, बाकी जो आईपी रेटिंग है जैसे मोटोरोला ले लीजिए उसकी आईपी रेटिंग ज़्यादा है, वन आईपी सिक्सटी एट की रेटिंग है, इसके अंदर थोड़ी कम की रेटिंग है आईपी की, तो उसमें थोड़ा मतलब प्रॉब्लम ये डर के रहना पड़ता है। हालांकि डोल्बी इसके अंदर ऑडियो भी है, विजन भी है, एच डी आर अवेलेबल है और 12 बिट की डिस्प्ले दोस्तों सबसे खतरनाक और सबसे अच्छी बात क्या है, नॉर्मल जो होती है वो 10 बिट की डिस्प्ले होती है, लेकिन इसके अंदर 12 बिट है, 68 बिलियन कलर इसके अंदर जो है वो मिलेंगे। हालांकि जो हार्डकोर व्यूअर्स हैं जो कि मतलब बहुत ज़्यादा कंटेंट कंजर्व करते हैं ऑनलाइन मीडिया पे, जब फुल एच डी में आप देखो तो आपको जहाँ क्रिस्प कलर्स की जब बात आएगी तो आपको उसकी ज़रूरत महसूस होगी। तो ये जो फ़ोन है 48,000 के अंदर वैल्यू फॉर मनी इतना नहीं है, बट हाँ बाकी कंपटीटर्स को देखते हुए ठीक ठाक फ़ोन है। अब बात करता हूँ इसके प्रॉब्लम्स की, क्योंकि देखो ये कोई पेड रिव्यू तो है नहीं है, होगा तो समझ लेना। इसके अंदर जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, प्रोसेसर अच्छा है, रैम फास्ट है, क्योंकि L P D D R five X की रैम है, काफ़ी फास्ट होती है। U F S four point zero की इसके अंदर इंटरनल स्टोरेज है, वो भी फास्ट है क्योंकि, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम है इसके ओएस के अंदर। जी हाँ, हाइपर ओएस जो इसका नाम है, तो हाइपर जैसे होता है ना, मैं फॉर एग्जांपल आपको समझाता हूँ। मान लीजिए कोई आदमी बहुत ज्यादा तेज दौड़ता है, जब वो बहुत ज्यादा तेज दौड़ता है तो क्या होता है, जैसे वो रुकता है तो बैलेंस बिगड़ता है और कलामंडी खाते हुए आगे जाता है, नहीं बैलेंस बिगड़ के रुक नहीं पाता जल्दी। वही सेम प्रॉब्लम इसकी हाइपर ओएस की है। इसका जो ओएस है वो इतना हाइपर हो जाता है, इतना हाइपर हो जाता है, दिल बैठने वाला हो थोड़ी देर में, तो ये अटक जाता है। ये जो प्रॉब्लम है इस ओएस की, ये सॉफ्टवेयर से जल्दी फिक्स हो जाए तो अच्छी बात है। और दो तीन चीजें हैं इसके अंदर जो कि सॉफ्टवेयर ग्लिच की वजह से ही शायद प्रॉब्लम करती हैं। इतना फ्लुएंट डिस्प्ले, इतना, क्योंकि भाई आगे पीछे दोनों तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास लगा हुआ है इसके अंदर, इसके बाद भी मजबूती अच्छी है डिस्प्ले की, क्वाड कर्व डिस्प्ले बोल रखा है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, लगभग काफी अच्छा फोन आप बता सकते हो इसको। इसके अंदर दूसरी मेन प्रॉब्लम है इसकी बैटरी। मैंने इसको यूज किया है, सात आठ दिन हो गए यूज करते करते, गेमिंग भी की है, वीडियो एडिटिंग भी की है, रिकॉर्डिंग भी की है, सब किया है। दूसरा इसके अंदर इतना महंगा फोन है, ऑडियो जूम का ऑप्शन नहीं है। सारी कंपनियों से ये एक रिक्वेस्ट है, अगर आप एक कंटेंट कंजम्पशन रिकॉर्डिंग के लिए, मतलब कंटेंट बनाने के लिए अगर फोन बना रहे हो जिसके अंदर आप कैमरा फंक्शन डाल रहे हो, तो प्लीज दोस्तों उसके अंदर ऑडियो सिस्टम भी ऐसा डालो कि लोग अच्छी से रिकॉर्डिंग कर सके। अगर मैं इस फोन से रिकॉर्डिंग करता हूं किसी भीड़ भाड़ वाले इलाके में, तो मेरे से ज्यादा नॉइस की आवाज इसके अंदर रिकॉर्ड हो जाएगी। तो ऑडियो के ऊपर कोई भी कंपनी मेरे ख्याल से ध्यान नहीं दे रही है। हालांकि सैमसंग थोड़ा बहुत ध्यान देती है, कॉलिंग पे दे रही है, वीडियो में मुझे आइडिया नहीं उसने कितना काम किया है वीडियो रिकॉर्डिंग में ऑडियो फिल्टर का।
तो सारी कंपनियों को अपने नेक्स्ट जनरेशन फोन्स के अंदर ये ध्यान देना होगा। अगर आप कैमरे का फोन बना रहे हो तो प्लीज कैमरे की मेंटेन करो। बंदा वीडियो बना करके क्या ऑडियो के लिए अलग फंक्शन लगाना पड़ेगा, अलग से एक चीज लगानी पड़ती है। ऑडियो जूम वगैरह का फंक्शन दो ऑडियो की, जिसमें नॉइस फिल्टर अच्छे से हो। क्योंकि देखो छोटे छोटे हमने, मैं आपको बताऊं, इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए हम जो यूज कर रहे हैं वो ये यूज कर रहे हैं। अगर आप इस वीडियो को फटा हुआ महसूस कर रहे हो या इसकी वीडियो की लाउडनेस या क्रिस्पनेस जो भी आपको खराब लग रही है, तो समझ लीजिए हम इस वाले टूल का इस्तेमाल कर रहे हैं। डिजिटेक का जो ये मॉडल है हम इसको यूज कर रहे हैं, इधर लगा करके देख लीजिए, और इसकी ही रिकॉर्डिंग आप सुन पा रहे हो। तो अगर आप इसको खरीदने का सोच रहे हो, हालांकि आप देख रहे हो बैकग्राउंड में नॉइस अच्छी खासी है, अगर आपको वो नॉइस नहीं सुनाई दे रही है तो नॉइस कैंसिलेशन तो इसका ठीक है, लेकिन आप अगर आपको इसकी ऑडियो क्वालिटी दिख रही है, मतलब जो बार बार झिर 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 की आवाज आ रही है, वो क्यों आ रही है, हम एक साथ दो तीन रिव्यू कर रहे हैं तो। और दूसरी बात, जो हमारे व्यूअर्स हैं उनके लिए मैं बता दूं, हम लकी ड्रॉ शुरू करेंगे, मतलब क्वेश्चन आंसर सेशन शुरू करेंगे, जिनके भी मतलब समझ रहे हो आप, जो भी इसमें कंपटीशन में जीतेगा उनको हम गिव अवे भी करेंगे। तो धीरे धीरे अपन भी शुरू कर रहे हैं रेवड़ी वगैरह बांटना, क्योंकि देखो सब्सक्राइबर सबको बढ़ाने होते हैं और कस्टमर्स को, अपने व्यूअर्स को, अपने अपनी कंटेंट कंजप्शन जितने भी लोग कर रहे हैं हमारा, उनके लिए कुछ ना कुछ अच्छा करने की कोशिश हम कर ही रहे हैं। बाकी बात करें कवर वगैरह को हटा देता हूं आप लोगों के लिए, आप लोगों की डिमांड पर। तो भाई देखो अनबॉक्सिंग सब कर चुके हैं, सारे लोग अनबॉक्सिंग करते हैं, वो रहा नहीं डब्बे का जो सिस्टम है ना कि डब्बा खोलो, एक तो ये सब कवर बहुत टाइट है एक बार लगने के बाद में बहुत ज़्यादा। एक मिनट दोस्तों, बस थोड़ा सा क्या है ना, तुरंत के तुरंत काम करो। सो छोटी सी टीम है हमारी, वीडियो एडिटिंग वगैरह के लिए भी ये इसका कवर है, सॉलिड कवर है, वैसा कोई कवर नहीं है, अच्छा है। एल्यूमिनियम का जो फ्रेम है इसका, बाकी दिखने में तो लाजवाब फोन है, डिस्प्ले भी अच्छी है, कैमरा भी अच्छा है। प्रॉब्लम है इसकी बैटरी कैपेसिटी में, बैटरी ड्रेन बहुत जल्दी हो जाती है दोस्तों इसकी, एक दिन भी बैटरी मुश्किल चल पाती है। अगर आप गाना सुनो या मूवी वगैरह देखो या कुछ भी और अदर काम करो तो एक दिन बड़ी मुश्किल से चल पाती है इसकी बैटरी। ये एक थोड़ी प्रॉब्लम समझ लीजिए या कुछ भी समझ लीजिए। बाकी मैं अगर बात करूं इसके ओवरऑल चीज़ की तो ठीक है फ़ोन, डबल कैमरा आगे है, पीछे कैमरा है, फोर के रिकॉर्डिंग वगैरह है, प्रोसेसर अच्छा है और इसकी रैम भी फास्ट है, इंटरनल स्टोरेज भी फास्ट है। लेकिन आईपी रेटिंग में एक प्रॉब्लम है, आईपी रेटिंग ज़्यादा होनी चाहिए थी। दूसरी प्रॉब्लम है इसकी बैटरी, इसकी 47 जो एम ए एच की बैटरी है ये ड्रेन बहुत जल्दी होती है। प्रोसेसर कितना भी नैनोमीटर छोटा क्यों ना हो पर कंजप्शन बहुत ज़्यादा है इसका। तो दूसरी बात, अगर आप इसको लेना चाहते हैं वीडियो बनाने के लिए तो इसके अंदर ऑडियो के लिए आपको अलग से कुछ लगाना पड़ेगा, क्योंकि ऑडियो का इसका जो सिस्टम है या किसी भी जो फोन्स कंपनियां हैं ऑडियो पे कोई कंपनी काम नहीं कर रही है, क्योंकि वीडियो रिकॉर्डिंग का क्या फ़ायदा अगर ऑडियो में ही नॉइस आ जाएगी सारी की सारी। कैमरे की क्वालिटी बढ़ाओ, थोड़े फंक्शन ऑडियो के लिए भी दो, वरना हम जैसों को ये ऐसे टूल लगाने पड़ रहे हैं और टूल की भी रिव्यू आपको मिल ही गया कैसा टूल है। तो जिसको भी फ़ोन लेना है अच्छे से लीजिए, अगर आपको जीएसटी है तो उपयोग कीजिए, जीएसटी के लिए आपको बेनिफिट होगा।
और फाइनेंस वगैरह के लिए और भी वीडियोस आपको मिलती रहेंगे, क्योंकि त्यौहार का सीजन आ रहा है, पास में दिवाली आने वाली है, धनतेरस आने वाली है, बहुत सारे लोग शॉपिंग करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखा है आप लोगों ने, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर पसंद आई ये वीडियो तो जो करना है करिए, लेकिन अगर कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय रखिए और अपने सवाल भी रखिए कमेंट बॉक्स के अंदर। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।